नमस्कार दोस्तों, मैं सौरभ और आप देख रहे हो SS Crick Fantasy. इस वीडियो के थ्रू मैं आपको मैच से रिलेटेड हर एक इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन देने की पूरा कोशिश करूंगा, जिसके मदद से आप एक बेहतरीन फैंटेसी टीम कॉम्बिनेशन बनाने में कामयाब होंगे। After toss, pitch report, playing eleven, कुछ फर्दर अपडेट, ये सभी मैं आपको telegram channel पर इन्फॉर्म करता हूँ। इसके अलावा स्मॉल लीग का टीम एंड कौन सा प्लेयर आज आपका ट्रम्पिंग हो सकता है, ये सभी मैं आपको telegram channel पर इन्फॉर्म करता हूँ। इसीलिए telegram channel के साथ जुड़ना आपके लिए बहुत ही ज़रूरी है। नीचे डिस्क्रिप्शन पर लिंक है, आप लिंक के थ्रू हमारे साथ telegram channel से जुड़ सकते हो। इस चैनल पर मैं हर रोज़ इंपॉर्टेंट मैच को डिटेल्स एनालाइज करके कवर करता हूँ और स्टैटिकली एंड लॉजिकली प्रेडिक्शन देता हूँ और हर तरीके का स्टैट आपको प्रोवाइड करता हूँ, जिसके मदद से आप ना से स्मॉल लीग, ग्रैंड लीग में भी एक अच्छा खासा प्रॉफिट कमा सकते हो। इसीलिए इस चैनल के साथ subscribe करके जुड़े रहिएगा। शुरुआत करते हैं श्रीलंका ए और साउथ अफ्रीका ए के बीच में सेकेंड ओडीआई मैच प्रेडिक्शन, जो खेला जाने वाला है सिक्स जून टेन एम। कहाँ पर? पल्लेकेले इंटरनेशनल क्रिकेट स्टेडियम, पल्लेकेले श्रीलंका पर। बहुत ही अजीब तरीके का नाम है। आप देख लेते हैं पिच रिपोर्ट। पल्लेकेले इंटरनेशनल क्रिकेट स्टेडियम पर जो पिच रहता है ना, वो थोड़ा बैटिंग फ्रेंडली विकेट रहता है, लेकिन पेसर को थोड़ा एडवांटेज मिल सकता है। लेकिन श्रीलंका पर एक टिपिकल स्पिनिंग नेचर होता है, खास करके middle of the face spinner game में आ सकता है। इसलिए जो इंपॉर्टेंट स्पिनर वगैरह हो गया उसके ऊपर आप ज़्यादा से ज़्यादा फोकस कर सकते हो। कुल मिला के आप यहाँ पर एक न्यूट्रल विकेट मान के चल सकते हो, जहाँ पर स्लाइटली एडवांटेज स्पिनर और बैट्समैन के पास रहने वाला है। यहाँ पर अभी तक थर्टी टू ओडीआई मैच खेला जा चुका है, जिसमें से बैटिंग फर्स्ट करते हुए टीम ने फोर्टीन टाइम्स और बैटिंग सेकंड करते हुए टीम ने एटीन टाइम्स मैच ऑन किया है। फर्स्ट इनिंग्स की एवरेज स्कोर की बात करें तो two fifty six, highest score South Africa के नाम है और लोएस्ट स्कोर जिम्बाब्वे के नाम है। आप स्कोरिंग पैटर्न भी देख सकते हो, पिच के बारे में आपको और करीब से समझ में आ जाएगा। दो सौ से below six time, two hundred to two forty nine, seven times, two fifty to two ninety nine, ten times और थ्री हंड्रेड अबव अभी तक नाइन टाइम्स रन जा चुका है। और पिछले मैच में क्या देखने को मिला था? पिछले मैच में श्रीलंका ने पहले बैटिंग करते हुए टू सिक्सटी फोर किया था एट विकेट नुकसान पर, और श्रीलंका ने वो रन आसानी से चेज कर दिया था, वो भी फोर्टी टू ओवर के अंदर। मतलब यहाँ पर बैटिंग करना उतना भी मुश्किल नहीं है, आपको यहाँ पर टू एट्टी प्लस रन देखने को मिल जाएगा इजीली, अगर बैट्समैन खुद से कुछ गलती ना करें तो। आप देख सकते हो most of the time two fifty plus scoring हुआ है, अगर बैट्समैन खुद से कुछ गलती ना करे तो। उम्मीद करता हूँ इस मैच में भी आपको टू एट्टी प्लस दोनों इनिंग्स में ही रन देखने को मिल जाएगा। आप देख लेते हैं श्रीलंका की possible playing eleven with recent form. Nishan Madushanka के साथ आपको लसित क्रूसपुल को ओपनिंग करते हुए देखने को मिल जाएगा।
माधुसाका का ये लिस्ट का रिकॉर्ड है, लिस्ट में 40 मैच में 37 की एवरेज और लिस्ट का ये रिसेंट फॉर्म है, आप देख सकते हो ये टेस्ट मैच का रिसेंट फॉर्म और पिछले मैच में 68 किया था, बहुत ही इंपॉर्टेंट पिक होने वाला है। विकेट कीपर सेक्शन से आपको इसको देखने को मिल जाएगा। उसके बाद लासित क्रूसपुल लिस्ट में 58 मैच में 31 की एवरेज है और विद the ball 58 match में 28 विकेट चटका दिया। पार्ट टाइम बॉलिंग भी कर लेता है और रिसेंट फॉर्म ये लिस्ट का है, आप देख सकते हो ठीक ठाक है। यहाँ पर एक सेंचुरी भी है और पिछले मैच में फ्लॉप हो गया था, चार रन किया था। आप इसको ग्रैंड लीग में ज़रूर पिक कर सकते हो, बड़ा प्लेयर है, आप देख सकते हो इसके नाम एक सेंचुरी भी है रिसेंटली, इसीलिए ये कभी भी आपको बड़ा स्कोर मार के दे सकते हैं। ग्रैंड लीग में ज़रूर इसको ट्राई करना। नंबर तीन पर आपको नुआनिंदु फर्नांडो को देखने को मिल जाएगा। लिस्ट में थर्टी टू मैच में ट्वेंटी नाइन की एवरेज है। ये लिस्ट का रिसेंट फॉर्म है, ये टेस्ट मैच का रिसेंट फॉर्म है और पिछले मैच में सात रन करके आउट हो गया था। उसके बाद नंबर चार पर आपको निपुण धनंजय को देखने को मिल जाएगा। लिस्ट में थर्टी मैच में फोर्टी थ्री की एवरेज रहता है और ये लिस्ट का रिसेंट फॉर्म है, आप देख सकते हो काफ़ी अच्छा है और ये पार्ट टाइम बॉलिंग भी कर लेता है, लेकिन पिछले मैच में फ्लॉप हो गया था। आप इसको इस मैच में बैक कर सकते हो क्योंकि ये बड़ा प्लेयर है, आप देख सकते हो फोर्टी थ्री की एवरेज रहता है, इसलिए आप मान के चल सकते हो ये बड़ा प्लेयर है, आप इसको आज के टीम में ज़रूर पिक कर सकते हो। नंबर पाँच पर आपको सन अर्चिगे को देखने को मिल जाएगा। लिस्ट में 64 मैच में 27 की एवरेज है। विद the ball 50 innings में बॉलिंग करते हुए 36 विकेट चटका दिया। बैटिंग बॉलिंग दोनों से आपको पॉइंट दे सकते हैं। और लिस्ट का ये रिसेंट फॉर्म है, आप देख सकते हो ऑलमोस्ट हर मैच में अच्छा किया था यहाँ पर और पिछले मैच में बैटिंग से 22 किया था और बॉलिंग से एक विकेट चटका दिया। कंप्लीट ऑलराउंडर वाला परफॉर्मेंस करके दिया, बहुत ही इंपॉर्टेंट पिक होने वाला है। उसके बाद नंबर छः पर आपको आसिन बंदारा को देखने को मिल जाएगा। लिस्ट में 68 मैच में 33 की एवरेज है विद the bat और विद the ball 22 innings में बॉलिंग करते हुए 12 विकेट चटका दिया। ये भी कुछ ओवर बॉलिंग कर लेता है, लेकिन बॉलिंग से उतना उम्मीद नहीं है, लेकिन बैटिंग से आपको अच्छा करके दे सकते हैं। ये लिस्ट का रिसेंट फॉर्म है, आप देख सकते हो सिर्फ एक मैच में फ्लॉप हो गया था, लेकिन ऑलमोस्ट हर मैच में अच्छा किया था। यहाँ पर एक 99 किया था और पिछले मैच में 41 रन कर दिया था। उसके बाद आपको जनित लियानगे को देखने को मिल जाएगा। विद the bat 68 list में मैच में 38 की एवरेज है और विद the ball 46 innings में बॉलिंग करते हुए 32 विकेट चटका दिया। ये भी बैटिंग बॉलिंग दोनों से आपको पॉइंट दे सकते हैं, लेकिन पिछले मैच में बॉलिंग नहीं डाला था, लेकिन बैटिंग से 76 रन की एक आउटस्टैंडिंग नॉक खेला था और ये लिस्ट का रिसेंट फॉर्म है, आप देख सकते हो इंपॉर्टेंट पिक होने वाला है। उसके बाद आपको धुनित वालालज को देखने को मिल जाएगा, बहुत ही इंपॉर्टेंट पिक होने वाला है। लिस्ट में 27 मैच में 34 विकेट चटका दिया और ये बैटिंग में भी आपको कोई योगदान दे सकता है, विकेट टेकिंग बॉलर है। आप ये लिस्ट का रिकॉर्ड देख सकते हो, ऑलमोस्ट हर मैच में अच्छा खासा विकेट चटकाया और पिछले मैच में भी 15 रन के साथ एक विकेट चटका दिया। बहुत ही इंपॉर्टेंट पिक होने वाला है, कैप्टन वाइस कैप्टन के एक परफेक्ट दावेदार होने वाला है।
उसके बाद आपको लक्षण संडाकन को देखने को मिल जाएगा। लिस्ट में 90 मैच में 108 विकेट चटका दिया और लिस्ट में ये रिसेंट फॉर्म में आप देख सकते हो ऑलमोस्ट हर मैच में ठीक ठाक विकेट चटकाया, कभी कभार विकेट ले जाता है, लेकिन जब विकेट चटकाता है तब ये आपको गुच्छे में विकेट चटकाते हुए दे सकते हैं। और पिछले मैच में चार रन के साथ दो विकेट चटका दिया था। उसके बाद आपको प्रमोद मधुसन को देखने को मिल जाएगा। लिस्ट में 55 मैच में 68 विकेट चटका दिया और लिस्ट में ये रिसेंट फॉर्म में दो विकेट है और ये टी ट्वेंटी का फॉर्म है, टी ट्वेंटी इंटरनेशनल का फॉर्म है, लेकिन पिछले मैच में विकेट लेस गया था, लेकिन ये बड़ा बॉलर है, 55 मैच में 68 विकेट इसके नाम है, इसलिए आप इसको ड्रॉप मत कीजिए और ये डेथ में भी बॉलिंग करने आ सकते हैं। उसके बाद आपको दिलशान मधुशंका को देखने को मिल जाएगा। लिस्ट में सेवन मैच में बारह विकेट चटका दिया और ये लिस्ट का रिसेंट फॉर्म है, आप देख सकते हो, सॉरी यहाँ पर विकेट होगा और ये टी ट्वेंटी का फॉर्म है और पिछले मैच में दो विकेट चटका दिया। ओपनिंग बॉलर की बात करें तो प्रमोद मधुसन के साथ आपको दिलशान मधुशंका को देखने को मिल जाएगा और डेथ में भी यही दोनों आ सकते हैं। आप देख लेते हैं साउथ अफ्रीका ए की possible playing eleven with recent form. Jordan Hermann के साथ आपको टॉनी जी जॉर्जी को ओपनिंग करते हुए देखने को मिल जाएगा। हरमन का ये रिसेंट फॉर्म है, आप देख सकते हो लिस्ट में एट मैच में फोर्टी टू की एवरेज रहते हैं और रिसेंटली ये फर्स्ट क्लास का फॉर्म है। फर्स्ट क्लास में भी एक दो मैच को छोड़ के ऑलमोस्ट हर मैच में ठीक ठाक किया था। यहाँ पर एक मैच में फ्लॉप हो गया था, यहाँ पर सेवेंटी वन किया था, यहाँ पर एट्टी वन रन के साथ ट्वेंटी नाइन किया था। टॉनी जी जॉर्जी लिस्ट में सेवेंटी फोर मैच में थर्टी सेवन की एवरेज रहते हैं और ये ओडीआई का फॉर्म है रिसेंटली और पिछले मैच में थर्टी फाइव किया था, इंपॉर्टेंट भी हो सकता है। उसके बाद आपको कीगन पीटरसन को देखने को मिल जाएगा। लिस्ट में सेवेंटी मैच में थर्टी टू की एवरेज रहता है और ये रिसेंटली फर्स्ट क्लास का फॉर्म है। फर्स्ट क्लास में भी ठीक ठाक किया था ऑलमोस्ट हर मैच में और यहाँ पर अच्छा होने वाला है क्योंकि कीगन पीटरसन बहुत ही एक्सपीरियंस बैट्समैन है। आप देख सकते हो लिस्ट में सेवेंटी मैच का एक्सपीरियंस है और पिछले मैच में भी फोर्टी टू रन किया था, बहुत ही इंपॉर्टेंट भी होने वाला है। उसके बाद आपको मैथ्यू ब्रिजके को देखने को मिल जाएगा। लिस्ट में फोर्टी एट मैच में थर्टी वन रन की एवरेज है और रिसेंट फॉर्म में आप देख सकते हो ठीक ठाक है, पिछले मैच में फोर्टीन किया था। उसके बाद आपको सेनुरन मुत्तुसामी को देखने को मिल जाएगा। लिस्ट में एट्टी मैच में थर्टी वन की एवरेज है विद the bat और विद the ball eighty match में 81 विकेट चटका दिया, बहुत ही इंपॉर्टेंट पिक होने वाला है। आप रिसेंट फॉर्म भी आप देख सकते हो, बैटिंग बॉलिंग दोनों से आपको पॉइंट दे सकते हैं, लेकिन अनफॉर्चुनेटली पिछले मैच में फ्लॉप हो गया था। नंबर छः पर आपको सिंथेम्बा केशिले को देखने को मिल जाएगा। लिस्ट में 42 मैच में 25 की एवरेज है। रिसेंट फॉर्म में आप देख सकते हो विकेट कीपर सेक्शन से भी आपको कुछ पॉइंट देने वाला है और ये रिसेंटली फर्स्ट क्लास का फॉर्म है, ठीक ठाक है, उतना कुछ खास नहीं है और कुछ बुरा भी नहीं है। और पिछले मैच में 22 किया था। उसके बाद आपको डिवाल ब्रेविस को देखने को मिल जाएगा। लिस्ट में सेवन मैच में 40 की एवरेज है, जिसको हम लोग बेबी एबी नाम से पहचानते हैं। बहुत ही इंपॉर्टेंट पिक होने वाला है, इन फॉर्म बैट्समैन है, टैलेंटेड बैट्समैन है। पिछले मैच में 98 रन के साथ एक विकेट चटका दिया, इंपॉर्टेंट पिक होने वाला है।
उसके बाद आपको बेस्ट स्वेनपुल को देखने को मिल जाएगा लिस्ट में with the bat 31 match में 27 की एवरेज है, विद the ball 31 match में 47 विकेट चटका दिया, बैटिंग बॉलिंग दोनों से आपको पॉइंट दे सकते हैं। और पिछले मैच में 43 रन के साथ एक विकेट चटका दिया। रिसेंटली ये फर्स्ट क्लास का फॉर्म है, आप देख सकते हो फर्स्ट क्लास में ऑलमोस्ट हर मैच में ही अच्छा खासा विकेट चटकाया और बैटिंग में भी आपको कोई योगदान दे सकता है। कुल मिला के बहुत इंपॉर्टेंट पिक होने वाला है। उसके बाद आपको लिजार्ड विलियम्स को देखने को मिल जाएगा लिस्ट में 57 मैच में 75 विकेट चटका दिया, विकेट टेकिंग बॉलर है और ये टी ट्वेंटी का फॉर्म है रिसेंटली और पिछले मैच में एक विकेट चटका दिया। उसके बाद आपको लूथो सिम्पाला को देखने को मिल जाएगा लिस्ट में 38 मैच में 47 विकेट चटका दिया, रिसेंटली ये फर्स्ट क्लास का फॉर्म है, ये भी विकेट टेकिंग बॉलर है और पिछले मैच में तीन विकेट चटका दिया। उसके बाद आपको सेफो मोरेकी को देखने को मिल जाएगा 43 मैच में 45 विकेट चटका दिया। सेफो मोरेकी का ये रिसेंटली फर्स्ट क्लास का फॉर्म है, ठीक ठाक विकेट चटका, उतना कुछ खास नहीं है और पिछले मैच में एक विकेट चटका दिया। ओपनिंग बॉलर की बात करें तो लिजार्ड विलियम्स के साथ आपको सोएनपुल को देखने को मिल जाएगा और देश में यही दोनों आ सकता है। आप देख लेते हैं fantasy team. Wicket keeper section से आपको मधुसाका को देखने को मिल जाएगा, इसका पिक कर लेना। स्टाफ्स मुझे नहीं लगता इस मैच पे खेलने वाला है और मधुसाका को छोड़ के और अदर्स कुछ खास प्लेयर नहीं है। बैटिंग सेक्शन से कीगन पीटरसन बहुत ही इंपॉर्टेंट पिक होने वाला है, अगर आप चाहो तो धनंजय को भी पिक कर सकते हो, लेकिन इससे अच्छा आप ऑलराउंडर सेक्शन से आप ज़्यादा से ज़्यादा प्लेयर को पिक कर सकते हो। ब्रेविस बहुत ही इंपॉर्टेंट पिक होने वाला है, बांद्रा को आप ग्रैंड लीग में पिक कर सकते हो और जॉर्जी को भी आप ग्रैंड लीग में पिक कर सकते हो। ऑलराउंडर सेक्शन से वालालेज बहुत ही इंपॉर्टेंट पिक होने वाला है, लियांगे बहुत ही इंपॉर्टेंट पिक होने वाला है, मुत्तुस्वामी इंपॉर्टेंट होने वाला है, इसका सिलेक्शन परसेंटेज काफ़ी कम है, पिछले मैच में फ्लॉप हो गया था, लेकिन ये आज आपको बैटिंग और बॉलिंग दोनों से आपको पॉइंट दे सकता है, इसीलिए मैं मुत्तुस्वामी को आपको पिक करने के लिए सजेस्ट करूंगा। आर्ची के बहुत ही इंपॉर्टेंट पिक होने वाला है क्योंकि ये बैटिंग और बॉलिंग दोनों से आपको पॉइंट दे सकते हैं और इसका फॉर्म भी काफ़ी अच्छा है। स्वयंपुल का सिलेक्शन परसेंटेज आप देख लीजिए काफ़ी कम है, लेकिन ये आज आपका ट्रम्प पिक हो सकते हैं। आप सिलेक्शन परसेंटेज देख लीजिए दो से भी नीचे है, लेकिन इसका फॉर्म मैं आपको दिखा था, फिर से मैं आपको दिखा देता हूँ, इसका फॉर्म काफ़ी अच्छा फॉर्म है, आप देख सकते हो। ऑलमोस्ट हर मैच में अच्छा किया था फर्स्ट क्लास मैच में और पिछले मैच में भी 43 रन के साथ एक विकेट चटका दिया, बहुत ही इंपॉर्टेंट पिक होने वाला है। आप सोयनपुल को ज़रूर पिक करना। उसके बाद बॉलिंग सेक्शन से मधुशंका बहुत ही इंपॉर्टेंट पिक होने वाला है क्योंकि ये विकेट टेकिंग बॉलर है। तो अगर आप चाहते हो सेपो मोरे को भी पिक कर सकते हो, ये भी ठीक ठाक विकेट चटका लेता है। संदाकाना इंपॉर्टेंट पिक हो सकता है क्योंकि यहाँ पर अच्छा कर सकता है। मैं आपको पहले ही बोला था श्रीलंका पर एक टिपिकल स्पिनिंग नेचर होता है, यहाँ पर संडाकाना अच्छा कर सकते हैं। अगर आप चाहते हो लिजार्ड विलियम्स को भी पिक कर सकते हो, बड़ा प्लेयर है, विकेट टेकिंग बॉलर है, इसके जगह आप सिम्पाला का भी पिक कर सकते हो। सिम्पाला और लिजार्ड विलियम्स इन दोनों में से किसी एक को पिक करना। फिलहाल मैं लिजार्ड विलियम्स के साथ ही जा रहा हूँ। आप देख लेते हैं captain vice captain. Captain vice captain की अगर बात करें तो आप वालेलेज को कैप्टन वाइस कैप्टन कर सकते हो, आप मुत्तुस्वामी को कैप्टन वाइस कैप्टन कर सकते हो।
ब्रेविस को कैप्टन वाइस कैप्टन बनाना थोड़ा रिस्की हो जाएगा क्योंकि ये बहुत ही नीचे बैटिंग करने आएगा। टैलेंट की तो कोई कमी नहीं है, बड़ा प्लेयर है, इन्फॉर्म प्लेयर है, लेकिन दिक्कत की बात है ये बहुत ही नीचे बैटिंग करने आएगा, यही थोड़ा दिक्कत की बात है। नहीं तो अगर आप चाहो तो ब्रेविस को कैप्टन वाइस कैप्टन कर सकते हो, आप कीगन पीटरसन को कैप्टन वाइस कैप्टन कर सकते हो और आप मधुशंका को कैप्टन वाइस कैप्टन कर सकते हो, खास करके श्रीलंका की टीम अगर पहले बॉलिंग करे उस कंडीशन में। वीडियो अच्छा लगा और इन्फॉर्मेटिव लगा तो चैनल को ज़रूर subscribe कर दीजिएगा।